हेलो हेलो दोस्तों, राधे राधे। कैसे हैं आप लोग? आशा करती हूँ बहुत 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 अच्छे होंगे। तो दोस्तों आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है फिर से हमारे एक न्यू ब्लॉग में। और हो चुकी है सुबह, तो सुबह के जो भी काम थे वो हमारे हो चुके हैं। और उसके बाद हमने नहा लिया है। नहाने के बाद बना ली थी चाय। चाय हमारी हो चुकी है। उसके बाद हमने काट ली है सब्जी। सब्जी में बना रहे हैं तुरई। तो यहाँ पर हमने तुरई को छौंक दिया है। और इस समय ना हमारे यहाँ तुरई बहुत ज़्यादा बन रही है, क्योंकि ये वाली सब्जी ना इस समय बहुत ज़्यादा चल रही है। तो गांव में बहुत ही फ्रेश फ्रेश सी मिल जाती है, बाज़ार में भी चाहो तो खेत से भी ले आ सकते हैं। तो दोस्तों बस इसीलिए तुरई सबसे ज़्यादा बनती है। और इधर हमने डाल दिया है नमक और बन सब्जी को हमने छौंक दिया है। उसके बाद थोड़े से चावल बना लेंगे, इसी कढ़ाई में ही बनाएंगे चावल, तो थोड़े से ही बनाएंगे, इसीलिए आज कढ़ाई में ही छौंक कर छौंक देंगे, छौंक कर बनाएंगे। तो हमने कहा चलो आज कढ़ाई वाले चावल खाएंगे, तो कढ़ाई में ही छौंक देंगे, सब्जी हमारी पक जाएगी तब। और उसके बाद हमारा खाना पीना हो गया है और इधर लगाने लग... तो दोस्तों आज है संडे और बेट दोनों बेटे भी हमारे खेल रहे हैं। छोटे बड़ा बेटा खेलने निकल गया है और छोटा वाला भी सो गया है। तब तक हम अपनी झाड़ू वगैरह लगा लेते हैं और सारे काम निपटा लेते हैं जल्दी जल्दी से, क्योंकि फिर वो करने नहीं देता है। तो दोस्तों हमारे बर्तन भी रखे हुए हैं धुलने के लिए, तो हमने कहा चलो पहले साफ सफाई कर देते हैं, झाड़ू लगा देते हैं, उसके बाद ही बर्तन धुलेंगे।
और अभी
तो पहले झाड़ू लगा दे रहे हैं, फिर बर्तन धुलेंगे, उसके बाद करेंगे लिपाई। तो उस दिन हमने अपने बरामदे में की थी लिपाई और आज अपने कमरे में करेंगे, क्योंकि कमरा हमारा बहुत ज़्यादा खुद गया है, चूहों ने बहुत ज़्यादा मिट्टी खोद खोद कर इकट्ठा कर दी है। तो दोस्तों इस समय ना गर्मी भी बहुत ज़्यादा हो रही है, तो इसीलिए मन नहीं लगता है कोई काम करने में। और इस समय मुझे ना टेंशन बहुत ज़्यादा रहती है। और अगर कोई टेंशन हो या मन में कोई बात हो, किसी से बोल ना पाओ, तो सबसे ज़्यादा होती है टेंशन और मन चिड़चिड़ा सा हो जाता है। तो काम तो करते ही रहते हैं, बस मन ऊपर ही खुश रहते हैं, और पर काम तो करने ही पड़ेंगे, क्योंकि जब कोई मन में बात हो या कोई टेंशन हो और आपको कोई समझने वाला ना हो तो सबसे ज़्यादा टेंशन होती है। तो कुछ हमारे साथ भी ऐसा हो रहा है, जब हम कोई बात बोलते हैं तो हम ही गलत बताते बताए जाते हैं, क्योंकि अगर कोई अपने मन की बात कहनी चाहो तो बस गलत ही लगती है सबको, तो इसीलिए बहुत ज़्यादा टेंशन रहती है। और इसीलिए काम तो करते ही हैं, पर क्या करें, काम तो करना ही पड़ेगा। और आज ना हमने अपने बेटे की भी पिटाई कर दी, मतलब किसी और का गुस्सा बेटे पे निकाल दिया, पर मुझे बाद में बहुत ज़्यादा हम रोए भी थे, बेटे को पीटा और अच्छा भी नहीं लग रहा था बिल्कुल भी हमें। और तो दोस्तों यहाँ पर हमने ये बहुत ज़्यादा मतलब चूहों ने खोद दिया था और यहाँ पर गड्ढा कर दिया था, तो थोड़ी सी मिट्टी डालकर इसको ठीक कर दे रहे हैं। उसके बाद लिपाई करेंगे। पहले ये गड्ढा बंद कर देते हैं मिट्टी से अच्छे से, यहाँ पर मिट्टी से लेप लगा देते हैं और उसके बाद लिपाई करेंगे गेरू और गोबर से। तो दोस्तों यहाँ पर हम गोबर उठाकर लाए हैं और उसके बाद इसको अच्छे से सान लेंगे, पानी डालकर पतला पतला सा कर लेंगे। और इसमें डाल लिए थोड़ी सी जो lal mitti आती है, lal mitti भी बोल सकते हैं और हमारे यहाँ इसको गेरू बोलते हैं। तो इसको अच्छे से हम मिला लेंगे, मिक्स कर लेंगे। और यहाँ पर हमने वो जो जाली वाली बोरे होते हैं ना, सब्जियों जिस जिसमें सब्जियाँ भरी जाती हैं, वही वाला हमने ये बोरा लिया है। इसको बोरे भी बोल सकते हैं, बोरा भी बोल सकते हैं। तो बस उसे ये जो है प्लास्टिक का आता है, तो इसी से लिपाई करेंगे। तो इसी से हमने उस दिन की थी, तो हमने एक तरफ रख दिया था धुलकर, उसी से दोबारा फिर कर लेंगे। तो दोस्तों इधर आप लोग देख सकते हैं कितने अच्छे से हमने गेरू और गोबर को मिक्स कर लिया है और हमारा गोबर तैयार हो चुका है लिपाई करने के लिए। तो जल्दी से चलिए कर लेते हैं लिपाई। और ए, हमारे सभी दोस्तों ने बहुत ज़्यादा प्यार दिया है हमारे अगले वीडियो में जो हमने लिपाई वाला डाला था, तो उसमें ढेर सारा प्यार दिया है। तो सभी दोस्तों का बहुत बहुत शुक्रिया। और आप लोग ऐसे ही हम प्यार और सपोर्ट करते रहना, प्यार देते रहना, ताकि जल्दी से हमारा चैनल ग्रो हो सके दोस्तों, और कुछ भी मैं कर सकूं खुद से, क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा परेशान हूँ और हमें बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही है। तो दोस्तों इस घर में मैं रहती ज़रूर हूँ, पर मुझे कभी ऐसा एहसास ही नहीं होता है कि हमारा ये घर है। हमें ऐसा लगता रहता है कि हम किराए के घर में रहते हैं, बस हमारे पास एक ही कमरे में जो कुछ है सब इसी में रहना होता है, इसी में सब रखना होता है। तो दोस्तों बस इसी बात को लेकर मुझे ना बहुत ज़्यादा टेंशन रहती है। तो दोस्तों आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा हमारा सपोर्ट करिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा हो सके तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा, ताकि हमारा चैनल जल्दी ग्रो हो सके और मैं भी अपने सपनों का घर बनवा सकूँ और मेरा भी हक हो कुछ। तो जब अपने हक मांगो ना परिवार से तो बस गलत ही बताई जाती है, हर औरत की गलती बताई जाती है कि हाँ औरत ही गलत है। तो दोस्तों बस इसी बात को लेकर मुझे बहुत ज़्यादा टेंशन रहती है और बस हमें कभी एहसास ही नहीं होता है कि हम इस घर में रहते हैं। बस यही लगता है कि हम कहीं बाहर हैं और किराए के घर में रहते हैं। तो दोस्तों जब अपने कमाई का और अपना खुद का घर होता है ना तो उसकी बात ही कुछ और होती है और एक सुकून सा मिलता है, उसमें रहकर शांति सी रहती है। तो बस ये हमारा खुद का घर नहीं है, हम कभी नहीं मानते हैं इस बात को। तो हमने, हमें बस यही लगता रहता कि हमारा अपना खुद का घर हो, अपनी मेहनत का हो, बस उसमें सुकून होता है और शांति होती है। बस यही हम चाहते हैं कि भले हमारा एक कमरा हो, छोटा सा हो, पर अपनी मेहनत का हो और अपने सुकून का हो बस। तो दोस्तों इधर बातों बातों में हमारा कमरा भी लिप चुका है और बस थोड़ा सा रह गया है, इसको भी लीप देते हैं। और लाइट नहीं है तो इसीलिए थोड़ा अंधेरा सा लग रहा है हमारे कमरे में। और यहाँ पर हमने बस ऐसे ही लाइट जला कर रखी है तो थोड़ी बहुत रोशनी लग भी रही है और वैसे लाइट नहीं आई है क्योंकि अभी लाइट आने का टाइम नहीं हुआ है। तो लाइट बहुत ही लेट आती आती है तो इसीलिए हमने अपनी लिपाई दोपहर में ही कर दी थी। और इधर हमारी लिपाई हो चुकी है तो यहाँ पर तो रखा हुआ है फ्रिज। तो यहाँ से हम ना फ्रिज हटाना चाहते हैं पर अकेले हो नहीं पाता है और वो शाम को आते हैं, उनसे बोलते भी हैं तो वो नहीं रख पाते हैं। तो हमने कहा चलो कोई नहीं, यहीं पे रख के रहने देते हैं। और इधर कूलर भी हटाना पड़ेगा अभी। तो दोस्तों इधर कूलर हटाकर रख देते हैं और जहाँ पे कूलर रखा है वहाँ पे भी लिपाई कर देते हैं क्योंकि फिर छूट जाता है तो फिर अच्छा नहीं लगता है उतना। तो कूलर तो हट ही जाएगा हमसे, तो बस हटाकर कूलर को भी यहाँ पर भी लिपाई कर देते हैं अच्छे से तो अच्छा लगने लगेगा। क्योंकि तो दोस्तों पता है सबसे बड़ी प्रॉब्लम मेरी क्या है कि जब हमें कोई टेंशन हो या मन में कोई बात होती है तो मैं किसी से बोल नहीं पाती हूँ और ना ही मतलब किसी से कुछ कह पाती हूँ, तो इसीलिए अंदर अंदर ही टूट टूट जाती हूँ। बस अंदर अंदर ही रोती रहती हूँ, किसी से नहीं बोल पाती हूँ कोई बात। अगर हस्बैंड से बोलना भी चाहो तो वो भी गुस्सा करने लगते हैं क्योंकि वो शाम को काम से आते हैं और उनको भी हर बात बताएंगे तो टेंशन होती है।
तो बस इसीलिए भले हमें कोई गाली दे के चला जाए, पर हम कभी किसी को कुछ कह नहीं पाते हैं। बस यही हमारी प्रॉब्लम है, इसीलिए अंदर अंदर ही घुटती रहती हूँ और बस रोती रहती हूँ, मन मन ही मन रोती रहती हूँ। और ऊपर से तो खुश ही रहती हूँ, क्योंकि बस किसी को जताती नहीं हूँ। और तो दोस्तों बस इसीलिए मैं परेशान सी रहती हूँ और सोचती हूँ कुछ अपना कर लूँ और ताकि हमें किसी की सुनना ना पड़े और कुछ अपने मन से कुछ कर भी सकूँ। बस यही हमारी आप सबसे रिक्वेस्ट है कि ज़्यादा से ज़्यादा आप सपोर्ट करिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा हमारे वीडियो को। तो दोस्तों यहाँ पर हमारी सारी लिपाई हो चुकी है और आज का ब्लॉग उम्मीद करती हूँ अच्छा ही लगेगा। तो दोस्तों कल फिर मिलेंगे नए ब्लॉग के साथ, तब तक के लिए आप सभी को नमस्ते।